आज मैं बना रही बिल्कुल खस्ता और नरम नरम ये चंद्रकला गुजिया। देखने में ये जितना बढ़िया लग रहे हैं, खाने में ये कहीं ज़्यादा स्वादिष्ट हैं। तो इस त्यौहार पर इसे अपने घर में ज़रूर बनाएं। तो आइए देखते हैं कि ये चंद्रकला गुजिया कैसे बनाया जाता है। तो सबसे पहले हम डो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर लिया है मैंने मैदा, साढ़े तीन सौ ग्राम के करीब ये मैदा है और इसमें हम डालेंगे घी मोयन के लिए। तो यहाँ पर घी डाल देंगे। तो सौ ग्राम मैं इसमें घी डाल रही हूँ। घी को थोड़ा मेल्ट करके हमें डालना है। तो ये देखिए मैंने शुद्ध घी लिया है, आप कोई सा भी घी डाल सकते हैं वैसे इसमें, और तेल भी डाल सकते हैं, तेल में भी बना सकते हैं। तो मोयन देना इसमें बहुत ज़रूरी होता है, तो अच्छे से मोयन दे और इस तरह से इसे हम अच्छे से इसे मैश कर लेंगे। तो घी को थोड़ा मेल्ट करके डालते हैं तो ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है इसमें। और इस तरह से ये देखिए बंधने लगता है जब हम इसे अच्छे से मैश कर लेते हैं। तो जब ये बंधने लगे तो समझिए कि ये बहुत ही अच्छे से मोयन तैयार हो गया है। तो जब मोयन हम देते हैं तो उसी से जो गुजिया है वो खस्ता बनता है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका हमें एक सख्त आटा तैयार कर लेना है गूँथ करके। तो हमने यहाँ पे जो पानी लिया है ये हल्का सा गुनगुना कर लिया है, मतलब कि हल्का सा इसे हमने गर्म किया है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं किया है, बिल्कुल हल्का गर्म रहना चाहिए। इससे आटा जो है बहुत ही अच्छे से तैयार होता है और आटे में जो है लचीलापन आता है। और ये देखिए आटा हमारा ये तैयार हो गया है और इसको हमने थोड़ा सख्त ही अभी गूँथा है। और इसे हम रेस्ट करने के लिए अभी रख देंगे आधे से एक घंटे के लिए, तो ढक कर के रख दें। अब हम स्टफिंग वाली मावा तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर कढ़ाई गरम करेंगे और इसमें हम डालेंगे दो छोटा चम्मच घी। तो पहले हम सारे ड्राई फ्रूट्स जो है उसे हम फ्राई कर लेंगे, क्योंकि ड्राई फ्रूट फ्राई करना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर मैंने देखिए बादाम डाल दिया है और ये पिस्ता डाल दिया है और ये कटा हुआ काजू भी मैंने डाल दिया है। तो सारे ड्राई फ्रूट्स हमने बारीक बारीक काट करके डालना है। तो यहाँ पर सभी एक एक चम्मच मैंने डाल दिया है और ये एक चम्मच मैं यहाँ पे चिरौंजी भी डाल दिया है और इसे हम धीमी आंच पर फ्राई कर लेंगे। और ये पोस्ता के दाने हैं, इसको भी हमने डाल दिया है। और ये किशमिश, लास्ट में हमें किशमिश डालना है। तो पोस्ता के दाने और किशमिश हम लास्ट में डाल रहे हैं ताकि ये कम ही फ्राई हो। और हमने ये डाल दिया है नारियल का बुरादा, तो दो छोटा चम्मच नारियल का बुरादा भी मैंने डाल दिया है। अब इसे हम धीमी आंच पर हल्का सा फ्राई कर लेंगे। जब हल्का सा गोल्डन हो जाए तो हम इसे निकाल लेंगे। तो फ्राई करके इसे हम डालते हैं तो गुजिया जो है वो काफ़ी लंबे समय तक आप इसे स्टोर कर सकते हैं, जल्दी ख़राब नहीं होता है, क्योंकि इसका जो मॉइस्चर होता है वो निकल जाता है और रोस्ट करने से इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा लगता है। इसको फ्राई कर लिया है। इसी में हम ये सूजी यानी कि रवा जो है इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। तो दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है सूजी और इसमें हमने थोड़ा सा एक चम्मच घी डाल दिया है और इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो इसे भी हमें गोल्डन भून लेना है। तो ये देखिए इसको भी हमने भून लिया है, तो इसे भी हम निकाल लेंगे।
तो ड्राई फ्रूट के ही साथ इसे भी हम निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम मिश्रण तैयार कर लेते हैं, मिक्स कर लेते हैं। तो एक बाउल लेंगे और इसमें हम डालेंगे ये जो हमने फ्राई करके रखा है, भून करके रखा है रवा और ड्राई फ्रूट। और ये बहुत ही अच्छे से ठंडे हो गए हैं। जब तक पूरी तरह से ये ठंडे ना हो जाए, फ्रिज में नहीं रखना है, नॉर्मल टेम्परेचर पे इसे हमें ठंडा करना है। तो ये बिल्कुल भी ठंडे हो गए हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे ये इलायची पाउडर। तो एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे इलायची पाउडर डाल दिया है और इसमें हम ये डालेंगे मावा। तो मैंने यहाँ पे 250 ग्राम मावा लिया है खोया, और इसको मैंने घर पे ही बनाया है, इसलिए इसे मैंने अभी फ्राई नहीं किया है क्योंकि इसको मैंने पहले से ही बना के रखा है। तो अभी ये ठंडा ही है। तो अगर आप रेडीमेड ले रहे हैं तो थोड़ा सा उसे घर पे फ्राई ज़रूर कर लें। तो मावा को भी थोड़ा सा भून लेने से gujiya ख़राब नहीं होता जल्दी। तो इस तरह से इसे हमें भून करके ड्राई कर लेना है और ये सारी चीज़ें नॉर्मल टेम्परेचर की हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर इसमें थोड़ी सी भी गर्माहट रहती है तो जब हम इसमें शुगर डालते हैं तो ये मिश्रण जो है वो गीला सा हो जाएगा, इसलिए बिल्कुल ठंडा हो तभी आप इसमें शुगर डालें। तो यहाँ पर मैंने ये आधा कप डाला है पाउडर शुगर और इसे भी हम इसके साथ मिक्स कर देंगे। तो आप यहाँ पे मीठा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। किसी को मीठा ज़्यादा अच्छा लगता है, किसी को हल्का मीठा पसंद होता है, तो मीठा आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे आप इसे टेस्ट करके देख सकते हैं। तो ये मिश्रण तैयार हो गया है। अब हम इसे रख देते हैं साइड में। तो अब हम इसकी चाशनी तैयार करके रख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो कप शुगर, तो मेजरिंग कप से लिया है और जिस कप से हम लेंगे शुगर उसी कप से हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पर डेढ़ कप के करीब हम इसमें डालेंगे पानी। तो दो कप शुगर के साथ डेढ़ कप पानी डालेंगे और थोड़ा सा इलायची डाल देंगे कूट करके और ये केसर के धागे। तो केसर के धागे ऑप्शनल है, आप चाहें तो थोड़ा सा कलर भी डाल सकते हैं, येलो कलर डाल दें इसकी जगह पे। और इसे मिक्स करके इससे हमें चाशनी तैयार करना है। तो मैंने यहाँ पे मेजरिंग कप से शुगर और पानी डाला है। अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आप नॉर्मल कप से चार कप, चाय पीने वाली कप से चार कप आप इसमें शुगर डालिए और तीन कप पानी। तो चाशनी हमें सिर्फ चिपचिपा सा बनाना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा इसे हमें नहीं करना है या फिर किसी तार की चाशनी नहीं बनानी है। तो ये देखिए, जब इसमें उबाल आ जाए तो उबाल आने के बाद दो से तीन मिनट तक हम इसे और उबाल लेंगे। तो इस तरह से इसे चेक कर लें, जब हाथों पे हल्की सी चिपचिपाहट होने लगे तब ये हो चुकी है और इसे हम फिर बंद कर देंगे। तो ये चाशनी हमारी तैयार है। तो हम इसे बंद कर देंगे और प्लेटफॉर्म पे हम इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए।
तो अब हम चंद्रकला की स्टफिंग करेंगे और ये आटा देखिए अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम इसकी लोइयाँ बना लेते हैं। तो इस तरह से मैं थोड़ी बड़ी बड़ी लोइयाँ बना रही हूँ यहाँ पे, जिस तरह से रोटी की बनाते हैं। तो रोटी की जिस तरह से बेलते हैं हमें इसी तरह से इसे बेल लेना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा सूखा आटा हम लगाएंगे लोइयों में और इसे हम बेल लेते हैं। तो जिस तरह से हम रोटी बनाते हैं उससे हल्की सी मोटी ही हमें इसे रखना है। तो इस तरह से बड़ी साइज़ की हम इसे बेल लेंगे। आप चाहें तो छोटी छोटी लोइयाँ करके सिंगल सिंगल पीस भी बना सकते हैं और इस तरह से अगर बनाते हैं तो बहुत ही जल्दी बन जाता है। और ये देखिए कोई सा भी कुकी कटर लेना है या फिर ग्लास लेना है, नॉर्मल घर में जो रखा रहता है, और इस तरह से हम इसे कट कर लेंगे और ये साइड के निकाल देंगे। और साइड के बचे हुए इसे भी हम छोटी छोटी लोइयाँ कर देते हैं, इसे हम बेल करके बना लेंगे या फिर बड़ी लोइयों के साथ उसे मिक्स करके बड़ी रोटी बेल दें। तो इसकी भी मैं बना लेती हूँ इस तरह से छोटी लोई करके सूखा आटा लगाएंगे और इसे हम बेल देंगे। इस तरह से छोटी छोटी साइज़ की बेल लेते हैं। तो दोनों इक्वल होना चाहिए, इसलिए हम इसे आ, कट कर लें कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से इस पर हम रखेंगे ग्लास और इस तरह से हम इसे कट कर लेंगे। तो ये एक एक पीस भी आप इसे बेल सकते हैं या फिर उस तरह भी बेल सकते हैं बड़ी साइज़ की लोई लेकर। अब यहाँ पर हमें इसकी साइड में इस तरह से लगाना है पानी और बीच में हमें थोड़ा सा रखना है स्टफिंग और इस तरह से रखेंगे और दूसरी ये लेकर के इसे हम इस पे भी लगाएंगे पानी और जिस साइड से हम लगाएंगे पानी उसी साइड से हम इसे पलट करके इस पे रखेंगे और इस तरह से हम इसे पैक कर देंगे और हल्का सा इसे प्रेस करते हुए इसे हम चिपका देंगे। ये अच्छे से जब चिपक जाए तब हम इसे फोल्ड करेंगे। तो इसे ले लें हाथों पर इस तरह से और साइड से पकड़ते हुए अंगूठों से इसे हम पिंच करते हुए इस तरह से फोल्ड करेंगे, पिंच करेंगे, फोल्ड करेंगे, पिंच करेंगे, फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से ये इसका एक शेप जो है बन जाता है, जिसे कि चंद्रकला के नाम से बोलते हैं इसे। तो जब हम बिना सांचे की gujiya बनाते हैं तो इसी शेप में बनाते हैं और इस तरह से ये खुलता भी नहीं है जल्दी जब हम इसे फ्राई करते हैं। तो इस तरह से हम इसे बना लेंगे और ये देखिए ये हमारा gujiya जो है बना करके तैयार हो गया है। और इस तरह से सारी चंद्रकला गुजिया को हमें बना करके रख लेना है, स्टफिंग कर लेना है। अब हम इसे फ्राई करेंगे, तो चलिए फ्राई करते हैं। तो इसे फ्राई करने के लिए हमने जो तेल गरम किया है वो बहुत ज़्यादा हाई नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा कम गरम भी नहीं होना चाहिए। तो मीडियम गरम पे हम इसे फ्राई करेंगे। तो एक थोड़ा सा आटा हम इसमें डाल करके देख लेते हैं। हल्के हल्के से इसमें बबल आ रहे हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है ये। तो इसे हम डालेंगे जिस तरह से हम कचौड़ी या समोसा जब बनाते हैं तो जितना गर्म हम तेल रखते हैं उतना ही गर्म हमें इसमें तेल में फ्राई करना है। तो इसे हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे और थोड़ा सा हल्का सा नीचे से ये पक जाए तब हम इसे पलटेंगे। इसे पलटते हुए दोनों साइड से बिल्कुल गोल्डन फ्राई होने तक इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो जब धीमी आंच पे हम इसे करेंगे, फ्राई करेंगे, तभी ये खस्ता बनते हैं। तो जब हम इसे धीमी आंच फ्राई करते हैं तो थोड़ा समय लगता है, तो पंद्रह से बीस मिनट भी लग सकता है एक बार इसे फ्राई करने में। तो इस तरह से इसे हम निकाल लेंगे। ये देखिए फ्राई हो चुका है। तो जब अच्छे से फ्राई हो जाए तो हम इसे निकाल लेंगे। तो इसे हम निकालते हैं एक टिश्यू पेपर पे, ताकि ये जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो निकल जाएगा। और बाकी को भी उसी तरह से फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए चाशनी जो है बिल्कुल ठंडी हो चुकी है। जब चाशनी बिल्कुल ठंडी हो तब हम इसमें ये चंद्रकला गुजिया डालेंगे और इस तरह से डाल करके इसे हम डीप करते जाएंगे। तो गुजिया जब बिल्कुल गरम-गरम होनी चाहिए और चाशनी ठंडी होनी चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से हमें डालना है, डुबोना है और इसे हम डिप करके रखेंगे। एक से दो मिनट तक हम इसमें इसे डिप किए रहेंगे। बहुत ज़्यादा डिप कर देंगे तो बहुत ज़्यादा ये मीठी हो जाएगी और चाशनी अंदर तक चली जाएगी, तो बहुत ज़्यादा ये मीठी हो जाएगी। तो इसे हमें बहुत ज़्यादा भी मीठी नहीं करना है, हल्का सा ऊपर से मीठा रहता है तभी ये अच्छा लगता है। और इसे हम निकाल देंगे। अगर थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद हो आपको तो थोड़ी ज़्यादा देर तक आप इसमें रख सकते हैं चाशनी में। तो इसी तरह से हमने सारे ही गुजिया को डाल दिया है और इसे निकाल लिया है। तो ये चंद्रकला गुजिया देखिए इसी तरह से बना करके रेडी करना है। तो मैंने इसी तरह से बना करके इसे रेडी कर लिया है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया ये गुजिया बन के रेडी है।
तो आप भी बनाइए ये चंद्रकला गुजिया घर में और मेहमानों को खिलाइए, बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी है।
वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें।
और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद एंड बाय बाय।